Good morning dear students. तो बेटे आज की क्लास शुरू करते हैं। इन द लास्ट क्लास हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था Zeeman effect के बारे में, ठीक है। वहाँ पे हमने क्या देखा था कि जब हम आ, जैसे हमने लिया था एग्जाम्पल जिंक का, उसे हम नॉर्मल विदाउट में अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड रखते हैं तो वहाँ पे जो नंबर ऑफ स्प्लिटिंग लाइन है वो हमें वन दिखाई देती है, सिंगलेट, ठीक है। जब हमने वहाँ पर जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उसको बढ़ा दिया, यानी कि उसकी वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो कर दी, वहाँ पर कुछ ना कुछ उसकी वैल्यू होगी, ठीक है। तो तब हमने क्या देखा था, वो जो सिंगलेट था उसकी number of splitting lines of component क्या है, थ्री लाइंस में वो डिस्ट्रीब्यूट हो गई थी, ठीक है, स्प्लिट हो गई थी, तो उसे वो ट्रिपलेट बन गया था, ठीक है। और हमारा एनामलस, यहाँ ये क्या था, नॉर्मल Zeeman effect. नेक्स्ट हमारा क्या था, एनामलस Zeeman effect. वहाँ पर जो स्प्लिटिंग ऑफ लाइंस है वो मोर देन थ्री होती है, और वहाँ पर जो अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड होती है वो क्या होती है, वीक मैग्नेटिक फील्ड होती है। और आ, हमने ये भी पढ़ा था कि नॉर्मल Zeeman effect को नॉर्मल क्यों बोलते हैं और एनामलस Zeeman effect को एनामलस Zeeman effect क्यों बोलते हैं। देखो नॉर्मल Zeeman effect जो होता है उसको हम क्लासिकली और क्वांटम मैकेनिकली दोनों तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा एनामलस Zeeman effect है उसको हम क्या है सिर्फ क्वांटम मैकेनिकली ही एक्सप्लेन कर सकते हैं। और आज हमने क्या पढ़ना है, आज हमने classical theory of normal Zeeman effect की क्लासिकली कैसे एक्सप्लेन करेंगे हम नॉर्मल Zeeman effect को, ठीक है। अब देखो आ, सबसे पहले तो हमारा जो ये एटम है इसके चारों तरफ न्यूक्लियस के, ये न्यूक्लियस है, ये चारों तरफ जो ऑर्बिट है इलेक्ट्रॉन का वो है। एक बार क्लॉकवाइज ले लिया हमने, एक बार एंटी क्लॉकवाइज। अब देखो जब यहाँ पर इस न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेगा तो वो कौन सा मोशन एग्जर्ट करेगा, उसके पास कौन सा मोशन आएगा, सर्कुलर मोशन, ठीक है। सर्कुलर मोशन आएगा तो वहाँ पर कुछ वेलोसिटी भी होगी। मान लो ये पार्टिकल ऐसे मूव कर रहा है तो वेलोसिटी कुछ ऐसे होगी। अब ये पार्टिकल ऐसे मूव कर रहा है तो वेलोसिटी इस साइड हो जाएगी, एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो वेलोसिटी इस साइड ले लेंगे हम, ठीक है। ये क्या है, रेडियस है न्यूक्लियस से लेकर इस पॉइंट तक की। अब यहाँ पर देखो जब सर्कुलर मोशन में आएगा तो उसका कुछ अपना सेंट्रीपिटल फोर्स भी होगा, ये तो आप लोगों को पता होगा। सर्कुलर मोशन में जो अप्लाइड फोर्स होता है वो क्या होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। उसकी वैल्यू क्या होती है, M V square divided by R. तो जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है उसकी डायरेक्शन हमेशा क्या होती है, towards centre, towards the centre होती है। तो अपने पास ये एफ सी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे एफ सी रिप्रेजेंट कर रहा है सर्कुलर मोशन के फोर्स को, ठीक है। अब देखो, अब जब यहाँ पर हम मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर देंगे तो वो हमारी होती है इस डायरेक्शन में, ठीक है। इस डायरेक्शन में जो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन है इसमें हम मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करने से करने के बाद यहाँ पे एक मैग्नेटिक फोर्स जनरेट होगा, ठीक है। उसकी भी डायरेक्शन क्या होगी, टुवर्ड्स। जब एंटी क्लॉकवाइज लेंगे तो हमारे पास टुवर्ड्स द सेंटर तो ये है, लेकिन जब हमारे पास ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो जाएगी तो जो अपने पास ये डायरेक्शन है एफ बी की वो क्या है, चेंज हो जाएगी। इन्हीं के बारे में हमें पढ़ना है। वी क्या है यहाँ पे, वेलोसिटी वेक्टर है। आ, ये वेलोसिटी अपनी क्या है, सर्कुलर मोशन में कौन सी वेलोसिटी होती है, omega. Omega is equal to किसके इक्वल होता है, ओमेगा अपना होता है वी अपॉन में आर, वी यहाँ पे लीनियर वेलोसिटी होती है, आर रेडियस होती है उस सेंटर से लेकर उस पॉइंट तक की, ठीक है। और ओमेगा अपनी क्या होती है, एंगुलर वेलोसिटी होती है, ठीक है। एंगुलर वेलोसिटी, ये सब ये वाले कॉन्सेप्ट तो आपको क्लियर होंगे। देखो मान लो ये एक सेंटर है किसी भी सर्कल का, ठीक है। मान लो एक पॉइंट था यहाँ पे पी पे, कुछ टाइम बाद मान लो टी टाइम के बाद ये पॉइंट यहाँ पे जो पर्सन था वो यहाँ पहुँच गया पी डैश पे, ठीक है। तो उसने मतलब इतना डिस्टेंस कवर किया, टी टाइम में किया, ये हो गया थीटा, इसने थीटा डिस्टेंस ही तो कवर किया। अब देखो जो अपनी ये एंगुलर वेलोसिटी होती है ये होती है ओमेगा is equal to जितना ये डिस्टेंस ट्रेवल किया इनकी थीटा डिवाइडेड बाय कितने टाइम में किया, वेलोसिटी यही तो होती है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय में टाइम। तो डिस्टेंस अपना क्या है थीटा, थीटा डिस्टेंस इसने कवर किया, कितने टाइम में किया, टी टाइम में, तो ये अपनी होती है ओमेगा, ठीक है। अब इसमें देखते जाना, देखो जो मैग्नेटिक फोर्स होता है उसकी वैल्यू भी आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, वी बी क्या वी बी साइन थीटा होती है, ठीक है। यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रॉन है उसका मैग्नीट्यूड यानी कि उस पर जो चार्ज है उसका मैग्नीट्यूड क्या है, ई है, ठीक है ना, ई है उसके पास चार्ज, तो E V B sine theta, ठीक है, charge on electron. This theory was given by Lorentz, और ये जो क्लासिकली एक्सप्लेनेशन है ये किसने दी थी, लॉरेंज साइंटिस्ट थे उन्होंने दी थी। उन्होंने क्या कंसीडर किया था, consider an electron of mass m and charge E moving in a circular path. इस तरह के एक सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है जिसकी रेडियस क्या है, आर है, with uniform velocity v। The necessary centripetal force required for the motion of electron is given by, तो वहाँ पर कुछ सेंट्रीपिटल फोर्स जनरेट होगा, ठीक है। तो उस मोशन के कारण वो जो फोर्स होगा वो होता है M V square divided by में आर। We square, देखो ओमेगा मैंने बताया था we upon में आर, यहाँ से वी किसके इक्वल आ जाएगा, आर ओमेगा के, तो यहाँ पे मैं वी की वैल्यू पुट कर दूँ R omega divided by R, ये हो जाएगा M R square omega square divided by R, एक आर से एक आर अपना कैंसिल, तो क्या बच गया एफ सी, यानी कि centripetal force is equal to M R omega square, ठीक है। इसको मैंने मान लिया equation number one. When an external field applied, अब ये ये तो हुआ था इलेक्ट्रॉन ने मोशन किया था, उसके मोशन के कारण एक फोर्स आ गया। अब हमने वहाँ पर अगर हम Zeeman effect पढ़ रहे हैं तो हमें एक्सटर्नली एक मैग्नेटिक फील्ड अप्लाइड करनी पड़ेगी नंबर ऑफ स्प्लिटिंग लाइन देखने के लिए, ठीक है, ठीक है। When an external magnetic field is applied then an additional force F is equal to E V B, तो वहाँ पर जो एडिशनल फोर्स यानी कि मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करने के बाद एक मैग्नेटिक फोर्स आएगा जिसकी वैल्यू है E V B, starts acting on the electron, तो वो कहाँ पर लगेगी, इलेक्ट्रॉन पर।
Let d omega be the change in the angular velocity, ठीक है। अब ये फोर्स लगने से उसकी स्पीड में कुछ चेंज हो जाएगा। देखो चेंज का मतलब देखो यहाँ पे एफ सी की ये डायरेक्शन थी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो एफ बी की भी यही डायरेक्शन, मतलब दोनों यहाँ पर फोर्स इंक्रीज हो गया इस डायरेक्शन में, तो मतलब, अ, हमने पास जो ओमेगा की वैल्यू वो चेंज हो जाएगी, उस पर कुछ फर्क पड़ेगा। यहाँ पर दोनों की डायरेक्शन अलग होगी तो अभी भी ओमेगा पर कुछ फर्क पड़ेगा, वो क्या है, change in omega. Let d omega be the change in angular velocity of electron due to applied magnetic field B, ठीक है। In equilibrium the equation of motion is given by, मतलब बेटा देखो इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होगी, देखो यहाँ पर दोनों ही एक डायरेक्शन में लग रहे हैं तो यहाँ पर एफ बी और एफ सी प्लस हो जाएँगे, ठीक है। यहाँ पर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे हैं, एफ बी अपना इस डायरेक्शन में लग रहा है, एफ सी अपना इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो जो नेट आएगा वो माइनस करके आ जाएगा, ठीक है। तो अपना क्या होना चाहिए, अ, electron due to the applied magnetic field, uh, in equilibrium, equilibrium condition में जो इक्वेशन ऑफ मोशन है is given by, यानी कि इनके प्लस माइनस के इक्वल आएगी। प्लस माइनस क्यों आया आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया अपने पास M R omega plus d omega into M R omega square था। देखो फोर्स अपने पास क्या था, M R omega square, M R omega square, omega हमारा चेंज हो गया ओमेगा प्लस डी ओमेगा में, ठीक है। तो अपने पास क्या फोर्स बन गया, ये वाला जो फोर्स है एम आर ओमेगा प्लस में डी ओमेगा का स्क्वायर, ठीक है। अब हमें पता है एफ सी की वैल्यू क्या होती है भाई, M R omega square plus minus F B की वैल्यू ई वी बी। अच्छा ये था यहाँ पे, तो ये था हमारे पास E V B sine theta. अच्छा थीटा कहाँ गया भाई, यहाँ पे, यहाँ पे थीटा कहाँ गया, देखो मैग्नेटिक फील्ड अप्लाइड जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी डायरेक्शन क्या है आ, अपने पास, आ, नहीं वो परपेंडिकुलर, तो यहाँ पे जो थीटा होगा वी और बी के बीच का, ठीक है, यहाँ पे कितना हो जाएगा, आ, इसके यहाँ पे जो एंगल होगा इसके साथ, तो क्या हो जाएगा अपने पास 90 डिग्री, 90 डिग्री साइन 90 कितना होता है, 1 होता है, तो वह साइन 91 होने के कारण ये क्या हो गया ई वी बी। तो ये क्या आ गया M R omega square plus minus E V B is equal to में एम आर, यहाँ पे क्या बच गया ओमेगा स्क्वायर, अच्छा ये वाली value is equal to M R omega square plus में ये इसका हमने स्क्वायर ओपन कर दिया, M R omega square plus d omega square plus two omega d omega, M R omega square plus minus E V B is equal to M R omega square plus M R D omega square plus M R D omega two omega d omega, ठीक है। ये हमने क्या है आ, ये ए प्लस बी का स्क्वायर ओपन कर लिया ना। अब देखो ये इक्वेशन हमारी थ-, थ्री हो गई। जो डी ओमेगा है यानी कि जो चेंज है ना वो बहुत स्मॉल है, वो बहुत स्मॉल होने के कारण उसको क्या कर देंगे इक्वेट टू जीरो। तो इक्वेट टू जीरो करने के बाद जो ये इक्वेशन है ये क्या बनी अपनी एम आर ओमेगा स्क्वायर, ये वैल्यू तो एज it is देखो M R omega square plus में ये वैल्यू क्या बन गई अपनी जीरो। अब M R, uh, two omega d omega, ठीक है। तो ये क्या आ गया अपने पास M R omega square M R omega square, कैंसिल इधर आ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा ना, कैंसिल, ठीक है। ये क्या बन गया, plus minus E V B is equal to में two M, two M R M, two बाहर ले लिया, two M R omega D omega, ठीक है। अब अपने पास R omega, V is equal to क्या था, आर ओमेगा, ओमेगा क्या था, वी बाय में आर, तो v is equal to R omega, यहाँ पे मैंने आर ओमेगा की जगह वी पुट कर दिया, दोनों साइड से वी कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब क्या बच गया, E B, E B plus minus E B is equal to two M D omega, ये वैल्यू बच गई। देखो ओमेगा हमें पता है टू पाई बाई टी के इक्वल होता है, ठीक है, और टी हमें पता है, पता है वह क्या होता है अपने पास, वन अपॉन में फ्रीक्वेंसी होता है। तो यहाँ पे क्या आ गई, टू पाई म्यू, यानी कि टू पाई इंटू में फ्रीक्वेंसी, ओमेगा की जगह मैं ये रख सकती हूँ। इसका मैं डिफ्रेंशिएशन करूंगी, D omega is equal to two pi D mu के इक्वल आ जाएगा, म्यू यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फ्रीक्वेंसी को, ठीक है। अब देखो, अब हम यहाँ पर किसकी वैल्यू पुट करेंगे, डी ओमेगा की वैल्यू पुट करेंगे। E B is equal to में two M two pi mu D mu आ गया डी ओमेगा की जगह, ठीक है। ई बी यहाँ पे टू टू ज़ा फोर इंटू में पाई इंटू में एम इंटू में डी म्यू, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू निकाल लेंगे हम डी म्यू की इज इक्वल टू में प्लस माइनस ई बी इधर आ जाएगा divided by four pi M, ये इक्वेशन बन गई। अच्छा म्यू हमें पता है सी अपॉन में लैम्डा, ये फ्रीक्वेंसी वो वेलोसिटी ऑफ लाइट, और ये अपने पास क्या है, वेवलेंथ, ठीक है। तो डी म्यू इसका डिफ्रेंशिएशन करूंगी तो वन अपॉन में एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, minus one by x square होता है ना, ठीक है। तो यहाँ पे वन अपॉन में लैम्डा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं तो minus C lambda square into में डी लैम्डा, ठीक है। Put in the above equation, ये डी म्यू की वैल्यू मैं इस इक्वेशन में पुट कर लूँ तो E B four pi M तो मेरा था ही, इस डी म्यू की जगह मैंने रख दिया माइनस का C lambda square D lambda, ठीक है। यहाँ पे डी लैम्डा की वैल्यू आ गई। डी लैम्डा की वैल्यू हमने क्या किस लिए ली, ये हमारा चेंज इन वेवलेंथ दिखाता है, तो इस चेंज इन वेवलेंथ को भी हम एक नाम देते हैं Zeeman effect में, इसे बोलते हैं Zeeman शिफ्ट। ये क्या हो रहा है, Zeeman शिफ्ट, ठीक है। तो क्लासिकली हम Zeeman effect में क्या फाइंड आउट करते हैं, Zeeman शिफ्ट के बारे में फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। देखो एग्जाम में डायरेक्ट आपसे Zeeman शिफ्ट फाइंड आउट करने के लिए पूछ सकता है, उसकी क्लासिकली एक्सप्लेनेशन के बारे में पूछ सकता है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू एग्जामिनर आपको अपना क्वेश्चन प्रिपेयर करना पड़ेगा और आपको ध्यान रखना पड़ेगा where d lambda represents the change in wavelength called Zeeman shift of spectral line, उसे हम क्या बोलेंगे, Zeeman shift of spectral line, ठीक है। अच्छे से ध्यान रखना है भाई, ये पूरा डेरिवेशन एक बार नहीं समझ में आए तो दो बार देख लेना, ठीक है। उसके बाद भी कोई डाउट हो तो आप मेरे से पूछ सकते हो। ओके, पढ़ते रहिए, all the very best, thank you.